पंद्रह से बीस हजार के बजट में चालीस इंच टीवी कैटेगरी में करंटली बीस से ज्यादा टीवीज हैं, उनमें से कौन सा टीवी किस बजट में बेस्ट है, बड़ा कंफ्यूजन है। सारे टीवीज को साइड बाय साइड कंपेयर करने के बाद मैं आपको बेस्ट टीवी सजेस्ट करूंगा बेस्ट बजट में। सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में, कोई भी डाउट हो प्लीज कमेंट, दो घंटे में रिप्लाई मिल जाएगा। पंद्रह से सोलह हजार के बजट में दो बेस्ट एंड्रॉइड टीवी आपको मिलते हैं। पहला है कोडक का nine X pro series, forty inches की एफ एच डी एंड्रॉइड टीवी है, सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, वन सेवेंटी एट डिग्री का वाइड विंग एंगल है, विविड कलर मिल जाते हैं, अच्छा पैनल आपको मिलता है, अच्छी ब्राइटनेस मिल जाती है, एच डी आर कंटेंट भी इसमें अच्छा चलता है। क्वाड कोर प्रोसेसर है, एक जीबी रैम है, आठ जीबी स्टोरेज है, बिल्ट इन क्रोमकास्ट और सारी ओटीटी ऐप आपकी आराम से चल जाती है। थर्टी वॉट का साउंड आउटपुट है, Dolby digital plus D T S true का सपोर्ट आपको मिल जाता है, तीन एच डी एम आई पोर्ट है, दो यूएसबी पोर्ट है, dual band wifi, Bluetooth version five point O का सपोर्ट है, गेमिंग मोड भी मिल जाता है, स्मार्ट रिमोट भी मिल जाता है। एक साल की वारंटी है, फोर पॉइंट वन स्टार रेटिंग है, तेरह हजार से ज्यादा रेटिंग्स है। पंद्रह हजार के बजट में one of the best TV है, जिसमें पिक्चर क्वालिटी भी अच्छी है, एच डी आर कंटेंट भी आपका अच्छा चल जाता है। इसमें जो प्रॉब्लम है वो है साउंड क्वालिटी से रिलेटेड और डार्क स्क्रीन बहुत ज्यादा अच्छे नहीं दिखते। इसी प्राइस रेंज में कोडक का सेवन एक्स प्रो भी आता है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कोडक की नाइन एक्स प्रो सीरीज ही कंसीडर करें। इसी रेंज में जो दूसरा बेस्ट टीवी है that is Blaupunkt cyber sound G two, forty inches का full H D smart LED TV है, जिसमें सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, विविड कलर्स मिल जाते हैं, कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। रियल टेक का प्रोसेसर है, एंड्रॉइड टीवी पे ऑपरेटेड है, एक जीबी रैम है, आठ जीबी स्टोरेज है और सारी ओटीटी ऐप आपकी आराम से चल जाती है। इसमें जो सबसे अच्छी बात है, इसमें फोर्टी एट का सराउंड साउंड मिलता है, जो कि बाकी किसी टीवी में नहीं मिलता इतना ज्यादा। तीन एच डी एम आई पोर्ट है, दो यूएसबी पोर्ट है, बिल्ट इन वाईफाई ब्लूटूथ मिल जाता है along with hand free voice control. एक साल की वारंटी है, फोर पॉइंट फोर स्टार रेटिंग है, पंद्रह हजार से ज्यादा रेटिंग्स है, पंद्रह हजार चार सौ निन्यानवे में करंटली अवेलेबल है। और इस बजट में पिक्चर क्वालिटी भी अच्छी मिल जाती है। सबसे ज्यादा लाउडर टीवी है इस सेगमेंट में। एक ही इसकी प्रॉब्लम है, इसमें एच डी आर कंटेंट ठीक ठीक तो दिखता है बट बहुत अच्छा नहीं दिखता। इसी रेंज में थॉमसन की एफ ए सीरीज आती है, उसको कंसीडर कर सकते हो, लेकिन ब्लॉपुंग फोर्टी सिग्मा को मत कंसीडर करना। ये पुराना मॉडल है, लिनक्स ओएस पे सेवनटीन टू एटीन थाउजेंड के बजट में। एसर एडवांस आई सीरीज अभी भी बहुत अच्छा प्रॉमिसिंग चॉइस है। फोर्टी इंचेस की full H D smart LED TV है, सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, H D R ten plus, super brightness जैसे मल्टीपल फीचर्स मिल जाते हैं। क्वाड कोर प्रोसेसर है, गूगल टीवी पे वन पॉइंट फाइव जीबी रैम है, सोलह जीबी स्टोरेज है, क्रोमकास्ट बिल्ट इन का सपोर्ट है, सारी ओटीटी ऐप आपकी आराम से चल जाएंगी। थर्टी वॉट का हाई फिडिलिटी स्पीकर मिल जाता है, डॉल्बी ऑडियो के सपोर्ट के साथ, दो एच डी एम आई पोर्ट है, दो यूएसबी पोर्ट है, dual band wifi, Bluetooth version five point O का सपोर्ट है, फ्रेम स्टेबलाइजेशन इंजन मिल जाता है, स्मार्ट रिमोट आपको देखने को मिलता है। एक साल की वारंटी है, फोर पॉइंट वन स्टार रेटिंग है, अट्ठाईस सौ से ज्यादा रेटिंग्स है, सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे में करंटली अवेलेबल है। डेफिनेटली कंसीडर करना। पिक्चर क्वालिटी बहुत अमेजिंग मिलती है, कलर्स बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं, व्यूइंग एंगल भी काफी अच्छे हैं। इसका मेजर कॉन एक ही है कि कंपनी प्रॉमिस करती है इसमें थर्टी वॉट के स्पीकर है। जब आप एटी से ऊपर वॉल्यूम को इंक्रीज करते हो तो आपको थोड़ा डिस्टॉर्शन देखने को मिलता है। अगर आप डेडिकेटेड सबवूफर इसके साथ यूज करोगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसी रेंज में टीसीएल का ये वाला मॉडल भी आता है, एंड्रॉइड टीवी है और इसकी भी पिक्चर क्वालिटी काफी अच्छी है। अभी भी कोई डाउट है, सत्रह से अठारह हजार के बजट में एसर एडवांस आई सीरीज सबसे बेस्ट चॉइस है, गूगल टीवी है ये। और पंद्रह हजार के बजट में Blaupunkt cyber sound G two, Kodak nine X pro series, दोनों में से कोई भी एक कंसीडर कर लो, बेस्ट है।